सब्सक्राइब यूदूब चैनल और भाई हाज फिट से नितिस भिया के सौप पर हम आयो होगते हैं कुछ काम से और भाईय से मिलने सो यहां पर एक और गाड़ी दिख गई मैंको एक और प्यारी मिर्शीन दिख गया और वह कौन है आपको बताता हूं जल्दी आपको बेसिकली आइडिया होई गया होगा सो भाई अपने कोगला का कजिन ब्रदर मान लो आप इसे सो चलो जल्दी से गाड़ी दिखाते हैं ज् सबसे फॉर्स्ट आपका आपका आप इसे आप इसा क्यों बोल रहा हूं जल्दी वीडियो में पता चल जाएगा आप वीडियो को देखते रहो लाश्ट तक ठीक है सबसे फॉर्स्ट आपका आप अगर इस वाइक को देखते हो ना पर्टिकुलर इस वाले मॉडल को तो आपको क्या नोटीस करोगे आप इसका कलर एक्चुलर ब्लैक नहीं है यह कुछ साइड़ ग्रेय टाइप का कलर भी यूस किया गया है वाई सब कलर इसके में इसके ब्लैक भी ब्लू भी है और यह मॉली कलर आती है ना उसमें भी है बट यह कलर पर्टिकुलर यह कलर बहुत अच्छी लगती है हलाकि ब्लैक कलर भी उपर खड़ा है बट मैंने इस वाले वाइक को निकला है क्योंकि मुझे यह मुझे बहुत प्यारा लगाता है अगर आपको नेकेड बाइक पसंद है यहां पर आपको सेम होई देखने को मिलेगा और यह जो सेट अप है और यह जो टायर है ना यह टायर बस टायर अलेग है बट टायर का साइज सेम है 150 Y60 R17 टायर आपको इसमें मिलता है और सेम अपने अपाचे अर्र 310 में भी है और जैसा इंजन मैंने बताया है कि देखो भाई इंजन अपना सेम है अब बस यह फ्रेंट का जो कैप है यहां पर BMW लिखा हूँ अपने पर TBS रेसिंग लिखा हुआ है और अगर फ्रेंट का बात करें तो भाई देखो फ्रेंट में भी सेमें लोग आपको ही मिलता है और जो सबसे पहले बात की केटियम डूक 390 से बहुत ही प्यारी वाइक है इंजन आपको रिफाइंड मिलता है कोई शू नहीं है और सबसे बड़ी बात आपको यह ब्लू सा एक लोग मिलता है जि आपको बहुत पैसे लगते हैं यह लोगों लाने के लिए और ग्रे वाइट और रेड का कॉम्बिनेशन पूरे वाइक पर तो बहुत प्यारा लगता है यह चीद और यहां पर एक फूर्ट लिखा हुआ है कुछ रेड एक सेंट में और अगर सब्सेंशन सेटप के बात कर की बात अलग होती है उसमें सस्पेंशन सेटप अलग-अलग किया जाता है और इसको ब्रेक सिस्टम हो रहे है कि बात कर ले तो ब्रेक सिस्टम आपको सेम होई मिलता है सिदा करना बाइसे अगर ब्रेक सिस्टम की बात करें तो देखो ब्रेक सिस्टम सेम होई मिलता है सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें तो आपको यहां पर इंग्रेविंग आपको दिखता है यह BMW का लोगो मस्ट सा क्योंकि BMW है तो पता होना चाहिए बाइब करें और जो सबसे वन अब फेवरेट पार्ट अगर मानलो ना इस बाइक का तो यह देख रहे हो यह प्रोपर तरीके से इसमें आपको टैंक पैड और कोई लगाने के नीड नहीं होता है यहां पर मस्तिक आर का ब्रैंडिंग है जी त्रीटेन आर का और बस यहां पर इसमें आपको एक टैंक पैड होगर कोई चीज नहीं लगाना क्योंकि जिसे बकल हो गरह से या वेल्ट होगर से स्क्रैच आते हैं उसका टेंसन नहीं रहता आपको और मेंटर की अगर स्टार्डिंग स्ट्वेंस की बात कर लें तो चलो वह भी दिखा देते हैं और अभी एक छोटे टैसे की बात करें तो यहां पर देखो भाई यहां भी एक BMW का मस्ता लोगों आपको दिखता है और भाई साब इस हमें साथ से मैं बोल रहा हूं ना इस लोगों के पैसे हैं टैसे में और सबसे कूल बनाने वाली चीज यहां पर है ना यह है इसका हैड लाइट फेवरेट पार्ट है मेरा इस बाइक का कि आप देख लो BMW LED यहां लिखा हुआ आता है ना बहुत खुबसुरह था इसका एक्चुल में रात में थ्रो भी बहुत अच्छा है ऐसा नहीं कि सिभ लिखा हुए BMW LED ऐसा कुछ नहीं है तो इसका थ्रो भी बहुत प्यारा है और छोटे टचेस में एक और चीज़ दिखाता हूं आपको यह जो आपको ब्रेक पैडल दिखता है ना सो यह ब्रेक पैडल देखो आपको इसके जी 310 जी एस जो एडवेंचर मॉडल है उसमें भी सेम आपको देखने का मिलेगा सेम पैडल सेसरी के बात करें इसमें तो यहां पर अड़ेस्टेबल लीवर लगा हुआ है जो अब इसली के सीक्स पॉइंट तक एड़ेस्ट होता है इसका कलर देखो है हलका गोल्डेन सिल्वर में है और यहां पर अगर आपको नजर आ रहा हो तो यहां पर जी 310 के आपको ब्रैंडिंग भी दिखी जाती है और यह है तो भाई इसमें ग्रीप बहुत सॉलीड हो रहा है अगर ग्रीप के बात करें तो एक नमबर का ग्रीप यह प्रवाइड करता है अगर विदाउट ग्लफ भी यूज करें तो और अगर लाइट वाट के बात करें तो अल्मॉस्ट टिपिकल स्टाइल वाले स्विचेस का यूज किया गया है जैसे अधर वाइक में आपने देखा होगा यहां पर अपना किल स्विच है यहां पर इंजन स्टाट के लिए सेल्फ है और जनरली यहां पर जो पासिंग स्विच दिया जाता है यह अपर डिपर और डियारल के लिए हैं टर्न इंडिकेटर एंड हॉन आपको सेम स्टाउक करते हो तो यह बहुत अच्छा सौन प्रोड्यूस करता है बट इस टाइब के बाइक कस्टम इग्जाउस्ट डिजर्ब करती है यह पॉइंट आप नोट कर लेना अगर इग्जाउस्ट के बाद करें तो चलो भी सुनाते हैं उसके बाद बात करेंगे करें अगरें इस बाइक का च्छाटा सा डिटेल तो एणिवेश अब ज्यादा टाइम ब्यास्ट नहीं करते हैं सीधा चलते हैं बाइक पर बाइक पर में चला करके देखते हैं और यह वी सेल पे अबलेबल है अपने डैनेमिक लखनौ में और कित्ती चली हुई है अभी ब मोडल है दिसंबर का दोजारी किस मोडल है दिसंबर का सो भाई इस सेल पे अबलेबल है और कॉंटेक नंबर इनी का रहेगा सुछीं से बात कर लेना अगर चाहिए और नीड हो तो कॉंटेक्ट कर लो सो अब टाइम है चला करके देखने का और इसको ओरिजिनल फिडबेक देने का क्योंकि गाड़ी बहुत कम चली हुई है तो अब इसलिए कि हलाकि किलोमेटर भी बताने रहा है यह चार से पांचार किलोमेटर चला हुआ गाड़ी है और स्ट्रीट मोटर साइकल चलाने में भाई एक अलग ही मज़ा है अलग ही फन है क्योंकि भाई बिल्कुल कमफटेबल होते हो असपोर्ट बाई के जैसे थोड़े से पेनफुल वाले कोई सिच्वेशन ऐसा क्रियेट नहीं होता है और भाई इसमें मीरर वन सगें मिरर नहीं है तो जानते हूं न कि मीघर की न आपके भाई को चलाने का आदत निया थोड़ा सँकंफोर्टेबल में को लगता है कोई भी भाई को फिलाल में स्थ्पेक्स तो बता चुका हूं तो फिलाल फीड़ देने का टाइम है तो पिला सबसे ज्यादा लगता है कि आप गाड़ी जब हाइएंड करते हो ना तो आपको विंड ब्लास चेस्ट पू बहुत तगड़ा फील होगा कि देखो वाइब ब्रेकर पे आने के बाद सस्पेंशन सेट पता चले जाता है तो यह जो कंपनी से स्टॉक सेट आप आता हुवा ही सस्पेंशन है क्योंकि इसमें कोई छेड़ साड ने किया गया है कि पाइक चलाने में भाई स्मूध है इंजन मेंटेन है अगर किलोमेटर कम है तो अब इसली कि इंजन मेंटेन है कभी कभी होता है कि कुछ लग भाई करते हैं बड़ गाड़ी चलाते नहीं तो वह इसे सेल पर दे जाते है और एक बहुत अच्छी चीज़ है देखो यार मैं ह치는 कभी करेंतर सम्सेंट श्रीजेंटा इस आपको सेम तो जरूर मिलेगा मिलेगा पार अपने भाही नोँ बहुत है वो से बहुत है वाइबरेशन ठीक है तो इस प्रह legal में और 2-3 सोरे जलने में मस्त है औरindustrie में को यह rapidement है और यह वी सेम प्लेटवाम प्रेतman का यह ब कि अब इसले केड़ तो चैसिस का फर्क है इसमें बैठने का पोस्टर हो गड़ा को बहुत फर्क होता है यह सारी चीजें हैं बट गाड़ी वेल मेंटेन गाड़ी है तो चलाने में मज़ा आता है इसमें आपको वाइबरेशन फिल नहीं होता है इंजन में और यह स्टॉक एग्जॉस्ट के साथ में तो भाई अब इसले की गाड़ी थोड़ी सी ऐसे लगते ही कि भाई आ बहुत एक दब के चल रहे मतलब पावर वो फिल नहीं होता है न रेव वाली हाई रेव वाली जो फ लिखने को मिलता है और अगर नहीं की बात करें तो अल्मोस्ट थोड़ी सी प्राइजिंग लिटल विट अगर इसमें थोड़े से और डाल दो तो आरार थ्रीटेन आपको बिल्टू ओर्डर मिल जाएगा जो अपनी वाली वाइक है अगर गाड़ी के बात करें वाई देखो भाई गाड़ी चलाने मस्त है है एंडलिंग मस्त है गाड़ी प्रोपर स्टाख है इसमें कोई किस्टमाइजेशन नहीं है पावर के लिए भी नहीं बिल्कुल स्टाउक गाड़ी है इंजन से लेकर चैसिस तक एवरेटिंग इस तो और इंजन का रेफ प्रोपर सेम है भाई सेम टू सेम जो अपनी वाइक वाली है ना फिल एकदम सेम तो सेम आपको मिलेगा और 310 विकार दोनों की इंजन पावर एवरेटिंग सेम है और ट्राफिक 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 आपक तो यह दो को फुल तार्टल की थोड़ा सा देखते हैं भाइसा एक्सलरेशन एकदम सेम अगैंट है तो आपको जरूर इसमें मिस्करों गये क्योंकि बाई यह डैनिक बहुत वर्क करता है वाइक को स्टेबल रखने में आपको स्टेबल रखने में और भाई उससे पावर इंक्रीज थैंकर होता है तो औरिसले यह एरोडिक नहीं तो थोड़ा-सा यह डाने मिशिंग है काड़ी में बट ड़सने मैंटर ब्रोऊ it is BMW you know brand is brand bro so brand value is white के साथ में कर लेकर गुमते हो तो आपको कही ने कहीं बाई brand value देखने को तगड़ा reaction मिलेगा कि वाई BMW का चौट BMW का टोरा लेकर के गुम रहा है तो भाई actual में BMW है तो है यह जो blue logo है ना इसके लिए बहुत पैसे लगते है बहुत पैसे तो अलागे अपने बाद TVS है बाट डाजेंट मेंटर भाई सेम एंजन सेम बाइक I mean BMW और TVS का को लाइब है तो कोई इश्यू नहीं है अपने को बहुत ट्रस्ट अपने बाइक पर अगर आपको नेकड मोटर साइकल में अगर इंट्रस्ट है और आप KTM जैसे ब्रैंड के सा साइट जरूर हो जाता है और वह 400 CC है बट फिर भी आइधिंग की वन आप दा बेश्ट डिये रहेगा आपके लिए सब्सक्राइब करेंगे और बाइक ज्यादा नहीं चला हुआ है चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन में नंबर पर कॉंटेक्ट करेंगे और बाइक ज्यादा नहीं चला हुआ है चाहर से पांच जार किलोमेटर चला हुआ है में भी 4000 सम्थिंग बता रहे था बट मीटर भी नहीं दिखा रहा है विच सम्रीजन एक्षुली सर्विस मोड पर है तो गाड़ी सको सर्विस चाहिए था तफिराल वीडियो के रहे बाइगे था और सफ़मीद को कि Auch फॉर सब्सक्राइब करते किए क娜 अब सब्सक्राइब करेए ने चला है झाल झाल